आज मैं बना रही हूँ matka mutton biryani, जिसके लिए ले ली हूँ ये मटन। मटन में मैं सरसों का तेल और हल्दी लगा के आधा घंटा रख दी थी। और ये मैं चार प्याज को चॉप कर ली हूँ। और सूखे मसाले में तेज़पत्ता, हरी इलायची, बड़ी इलायची, जावित्री, लौंग, गोल मिर्च और दालचीनी। और एक पेस्ट रेडी करेंगे जिसके लिए हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, ये सारी चीज़ आप अपने हिसाब से लीजिए। आप जितना मटन ले रहे हैं उसी हिसाब से। अब मैं ले लूँगी कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दी हूँ मैं सरसों का तेल अपने हिसाब से। अब इसमें सारे सूखे मसाले ऐड कर दूँगी और इसको थोड़ा सा सूखे तेल में फ्राई कर लेंगे जिससे इसका अच्छा सा फ्लेवर तेल में आ जाए। अब मैं तेल में ही डालूँगी ये कलर वाला लाल मिर्च, जिससे मटन का कलर बहुत अच्छा आएगा। और अब ऐड कर रही हूँ मैं प्याज। तो प्याज को थोड़ा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही भुनना है, क्योंकि प्याज से जो पानी निकलेगा उसी से हमें मटन पकाना है। बस इसको इतना ही भुनना है। देखिए, अब मैं ऐड कर दूँगी इसमें मटन, मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ नमक और इसको मिक्स कर लेंगे। अब टमाटर ऐड कर देंगे। मैं दो टमाटर ऐड करी हूँ। इसको थोड़ा सा पका लेंगे और सारे कुकिंग को हाई फ्लेम में ही करना है। अब इसमें जो पेस्ट रेडी किए हम उस पेस्ट को मैं ऐड कर दूँगी। इस पेस्ट को ऐड कर दी। अब इसको अच्छे से भूनना है जब तक इससे ऑयल ना दिखने लगे। अब सूखे मसाले में धनिया पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, अब ये सब ऐड करके अच्छे से इसको मैं भून लूँगी। तो देखिए इस तरीके से भुनना हो चुका है। तो ये थोड़ा सॉफ्ट नहीं हुआ है। अब इसको कुकर में मैं डालूँगी। तो कुकर में देखिए डाल दी हूँ। अब इसको मैं कुकर बंद करके दो सीटी आने दूँगी। तो देखिए दो सीटी आने के बाद कुकर खोली हूँ। मटन कितने अच्छे तरीके से पक चुका है। अब बिरयानी के लिए ये मैं राइस पका चुकी थी पहले, अच्छे से इसको मैं ठंडा कर ली हूँ। और ये मटन ले ली हूँ और ये मटका।
अब मटके में मैं घी लगा ली हूँ नीचे। अब एक तेज़ पत्ते का लेयर डाल दूँगी ताकि राइस नीचे से चिपके ना, इस तरीके से। और एक लेयर राइस का डाल दी हूँ। अब इसमें डाल दूँगी मैं ये धनिया पत्ती, कस्तूरी मेथी और ये बिरयानी मसाला। अब एक लेयर मटन का डाल दी हूँ। अब दूसरा मैं डाल दी हूँ फिर से राइस और इसमें थोड़ा सा मैं घी डाली हूँ और सेम प्रोसेस जो मैंने पिछले राइस में डाला था अभी, वही धनिया पत्ती, कस्तूरी मेथी और ये बिरयानी मसाला और ये हल्का गरम मसाला, ये घर में बना हुआ और ये मैं फूड कलर यूज़ कर रही हूँ। बस, अब इसको दम पे डाल देंगे। तो पहले इसको मैं एलुमिनियम फॉइल से कवर कर लूँगी अच्छे तरीके से और इसको ढक के अब मैं पंद्रह या बीस मिनट के लिए छोड़ दूँगी लो फ्लेम पे। तो देखिए ये हो चुका है, बिरयानी रेडी है। ये कितना अच्छा लग रहा है। तो ये देखिए, तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। Thank you.